Hello everyone, welcome for my new blog. तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैं आई हूँ फिर से पार्लर में और आज का मेरा सेक्शन है लिप्स कलर कराना। तो गाइस मैं आई हूँ अपने लिप्स में कलर कराने, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि मेरे जो लिप्स है बहुत ज़्यादा डार्क है, इसलिए मैंने उनको सोचा क्यों ना मैं परमानेंट कलर करा लूँ। तो मेरा जो प्रोसेस है वो हो चुका है स्टार्ट। आप लोग देख सकते हैं मेरे जो लिप्स है उसमें लगने लगी है क्रीम। तो इस क्रीम का काम है मेरे होठों को सॉफ्ट और सुन्न करने का काम, जिससे मेरे जो लिप्स में कलर हो तो मुझे कोई दिक्कत ना हो और ना कोई परेशानी, इसलिए ये क्रीम लगानी बहुत ज़रूरी होती है। इसको लगाने के बाद कर दिया है इसको रैप। रैप करने के बाद इसको पंद्रह मिनट मैंने कम से कम इसको ऐसे रखना है जिससे दवाई मेरे होठों में अच्छे से आ, काम करे। और जो ये मैं मशीन आपको दिखा रही हूँ, सिरिंज है ये ये मेरे जो लिप्स है उसमें ये चलेगी, तो ये नहीं नहीं है, अतरासी है, इसलिए इसको मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि ये जो पार्लर वाली है ये यूज़ करा हुआ दोबारा यूज़ नहीं करते। तो इसने बोला कि आप ये भी दिखाओ कस्टमर को कि मैं जो एक बार यूज़ करती हूँ दोबारा नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने इसको भी कैप्चर किया। और यहाँ पे ये अपने करने लग गई हैं जुम्बी जुम्बी मतलब तैयारी, अपना मशीन को जैसे तैयार करना है तब तक मेरा जो क्रीम इसने लगाई है वो क्रीम आ, काम करने लग जाएगी। तो ये अपनी जब तक जुम्बी कर रही है तब तक मैं आराम से बैठ रही थी। मैंने कहा बैठे बैठे इसको भी सूट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे हो चुकी है इसकी जुम्बी कंप्लेंट और मैं भी लेट चुकी हूँ यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं क्रीम पूरी फैल गई है और इसने रैप निकाला तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो गाइस इसने मेरे मुंह में वो वाइट कलर का जो कॉटन इसलिए डाला था ताकि जो वो क्रीम इसने मेरे मुंह में लगाई है वो अंदर ना जाए और अंदर के भाग को सुन्न ना करे, इसलिए लगाया था। अब दोबारा से ये इसलिए लगा रही है क्योंकि अब मेरे लिप्स में मशीन चलेगी, कलर जाएगा तो कलर मुंह के अंदर ना जाए, इसलिए इसने दोबारा से कॉटन मेरे मुंह में डाला है। तो अभी मैं कैसी लग रही हूँ मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे प्रोसेस हो चुका है स्टार्ट, आप लोग देख सकते हैं मेरे लिप्स में होने लग गए हैं कलर। जब गाइस ये स्टार्ट होने वाला था मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था और मैं बहुत ज़्यादा नर्वस भी थी, क्योंकि मेरा ये फर्स्ट टाइम था, मुझे बिल्कुल भी अनुभव नहीं था कि कैसा होगा क्या नहीं होगा। बस मैंने जो उसमें हाँ कर दिया कि मुझे कराना है, पर सच में जब ये स्टार्ट हुआ था तो बिल्कुल भी पता नहीं चला और कैसे कैसे आधा पार्ट हो गया पता ही नहीं चला। जब इसका पहला सेक्शन ख़त्म हो गया दूसरा स्टार्ट हुआ तो तब उस टाइम में मुझे थोड़ा सा दर्द फील हुआ था, हल्का सा, ज़्यादा तो नहीं, मतलब जैसे चींटी काटती उस टाइप का दर्द फील हो रहा था। और ईज़िली मेरे लिप्स में कलर हो गया था, इतनी बड़ी परेशानी कुछ भी नहीं हुई थी। हल्की फुल्की तो अब गाइस होती रहती है, अब थोड़ा कुछ पाने के लिए कुछ तो खोना ही पड़ता है ना, तो वही है बात। तो यहाँ पे मेरा जब तक ये सेक्शन चल रहा है मैं आपको मिलती हूँ कंप्लीट होने के बाद। तो इसको ऐसे ही होने देते हैं हम लोग और कंप्लीट होने के बाद दिखाती हूँ आपको मेरा लुक।
तो गाइस यहाँ पे हो चुका है फिनिश प्रोसेस पूरा और अब यहाँ पे चल रही है क्लीनिंग। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मेरे होठ कुछ इस प्रकार के दिख रहे हैं। तो अभी कर रही है वो पूरा साफ़ क्योंकि इधर उधर सब जगह लगा है कलर इसको पोंछ रही है और मेरे मुँह में जो टिश्यू था उसको भी निकाल के फेंक दिया। आपने देखा गाइस उसमें कितना कलर हो रखा था, इसलिए इसने मेरे मुँह में डाला और यहाँ पे क्या डाला मुझे मालूम नहीं, इससे इसने पूरा मुँह में डाल के जितना भी कलर लगा था बढ़िया से साफ़ करके क्लीन कर दिया है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मेरे लिप्स कितने प्यारे लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं, मुझे बहुत प्यारे लग रहे हैं। आप लोगों को कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके बताएगा। और यहाँ पे ये मुझे कुछ इसमें परहेज है जो बता रही थी, इसमें कुछ रूल्स है जो मुझे फॉलो करने हैं, तो वही मुझे टिप बता रही थी। कह रही थी कि इसमें ज़्यादा आपको अभी ना मिर्च वाला खाना है ना कोई गर्म चीज़ खानी है, आ, बहुत केयरफुली रहना पड़ेगा, जो होठों में लगे इस तरीके से कुछ भी मत खाइएगा। तो वही चीज़ करने के बाद इसने मेरे होठों पे लगाई है ये क्रीम। ये क्रीम कौन सी है मुझे मालूम नहीं है, तो वही लगाते लगाते उसने इसमें मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है सारा सेक्शन बता रही थी। मैंने कहा ठीक है। और यहाँ पे गए सच में मुझे बहुत पेन हो रहा था और इसके पेन रिलीफ के लिए इसने मुझे दी है ये दवाई। बोल रही थी इसको लगाते रहना, इसको जितना ज़्यादा लगाओगे उतना जल्दी ये ठीक होंगे, इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना ताकि ये जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। अभी कम से कम एक हफ़्ता तो मुझे परेशानी होगी इसमें थोड़ी सी, तो इसमें बहुत केयरफुली रहना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है। और यहाँ पे अब इसने लगाई ये दवाई और इस दवाई को कैसे लगाना है तो वो भी मुझे बता रही थी, बोल रही थी इस तरीके से इसको अप्लाई करना अपने लिप्स पे और बार बार अप्लाई करना। तो यहाँ पे दिया उसने मुझे शीशा और बोला देखो तो मुझे पसंद आया और मैंने ओके कर दिया क्योंकि मुझे पेन और इसलिए मैं ज़्यादा कुछ बोली नहीं, इसलिए ओके कर दिया। और यहाँ पे अब मैं कर रही हूँ अपने होठों में आइस, क्योंकि गाइस यहाँ पे बोल रही थी इससे आइस करने से आपकी सूजन घट जाएगी, इसलिए बोला इसने आइस कर लो, तो यहीं आइस कर रही हूँ। तो गाइस करती हूँ मैं इस ब्लॉग को यहीं पे फिनिश और आती हूँ आपके सामने फिर से कुछ नया और बढ़िया सा लेके। अभी के लिए बस इतना ही, अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखिए, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.